नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज का इस वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज हम जानकारी लेने वाले हैं और एक fungicide के बारे में जिसका नाम है BASF कंपनी का cabrio top. दोस्तों, cabrio top में pyraclostrobin 5% प्लस Metiram 55% WG फॉर्मुलेशन में आता है। दोस्तों, बात करते हैं मोड ऑफ एक्शन की। दोस्तों, बारिश के दिनों में अगर आप टॉनिक की जगह cabrio top का इस्तेमाल करेंगे तो ये fungicide के साथ साथ टॉनिक का भी बहुत ही अच्छे तरीके से कार्य करता है। cabrio top एक सिस्टमिक और प्रोटेक्टिव fungicide है। इसका इस्तेमाल रोग आने से पहले आप बिना झिझक कर सकते हैं, जिसका आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। रोग आने के बाद अगर स्प्रे करेंगे तो आपको कम रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। cabrio top broad spectrum fungicide है, जो बहुत सारे रोगों पर प्रिवेंटिव और सिर्फ प्रिवेंटिव काम करता है। दोस्तों, pyraclostrobin और Metiram की हम अलग अलग जानकारी लेते हैं। दोस्तों, pyraclostrobin एक सिस्टमिक fungicide है। pyraclostrobin फंगस की जीवन क्रम पर आघात कर देता है और उसे खंडित कर देता है, जिससे फंगस धीरे धीरे मर जाती है। दोस्तों, बात करते हैं Metiram की। सभी फंगस में सबसे ज़्यादा और सबसे अच्छा घुलनशील है fungicide है। एक से ज़्यादा रोगों को रोकने की क्षमता इसमें है। दोस्तों, cabrio top में 14% अलग से zinc भी आता है, जिससे फसल हरी भरी और सशक्त और मजबूत बनी रहती है। zinc के साथ साथ इसमें सिलिकॉन भी है, जिससे पत्तियां बड़ी और रफ बनती है। ये इसका बहुत ही अच्छा और प्लस पॉइंट फ़ायदा है। दोस्तों, बात करते हैं रेन फास्टनेस का। दोस्तों, स्प्रे के बाद कम से कम एक घंटे तक बारिश नहीं होनी चाहिए। किसी किसी भी फसल में फ्लावरिंग स्टेज में इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें zinc है और zinc फ्लावरिंग स्टेज में बहुत सारी गड़बड़ कर देता है। दोस्तों, बात करते हैं कौन से कौन से रोगों पर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, टमाटर, प्याज पर आने वाला early blight, anthracnose, red blight, leaf spot, समय से पहले झड़ने वाली पत्तियों को रोकने का भी यह अच्छे तरीके से कार्य कर देता है। दोस्तों, बात करते हैं कॉम्बिनेशन की। सभी प्रकार के fungicide और इंसेक्टिसाइड में इसका कॉम्बिनेशन अच्छे तरीके से चल जाता है, लेकिन फिर भी दोस्तों आप जो भी कॉम्बिनेशन लेने वाले हैं वो थोड़ा सा ट्राई करके देखें। अगर कॉम्बिनेशन दूध की तरह नहीं फटता है तो आप बेझिझक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं मुख्य रूप से हम कौन से फसलों पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, टमाटर, आलू, अंगूर, प्याज, लहसुन, सोयाबीन, मूंगफली, कपास, सब्जी वर्गीय फसलें, फल वर्गीय फसलें, बागवानी फसलें, सभी प्रकार की धान वर्गीय फसलें, इन सभी फसलों पर हम इसका बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों बात करते हैं प्रमाण डोज की। तो दोस्तों 20 लीटर पानी के लिए 35 से
40 ग्राम तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। 200 लीटर पानी के लिए 400 से साढ़े चार सौ ग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी दोस्तों कम से कम एक ग्राम का आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ढाई ग्राम का आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके फसल के ऊपर ये निर्भर कर देता है। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी कीमत की। तो दोस्तों एक के जी की कीमत अठारह सौ से दो हज़ार तक यह मिल जाता है। दोस्तों cabrio top एक बहुत ही अच्छा और प्रोटेक्टिव fungicide है, जिसका इस्तेमाल आप फसल में करके बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। धन्यवाद दोस्तों। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं ऐसे ही एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।